खबर इस वक्त की, जहां यूपी के Kannauj में BJP नेता की पीट पीट कर हत्या कर दी गई है। पूर्व प्रधान रह चुके हैं BJP के अरुण शाक्य और छिबरामऊ की विधायक अर्चना पांडे का ये आरोप है। एसपी के लोगों ने चुनावी रंजिश में हत्या कर दी है, ये आरोप लगा रही हैं छिबरामऊ की विधायक अर्चना पांडे। पूरा मामला आपको बता दें, पूर्व प्रधान रह चुके हैं BJP के अरुण शाक्य, जिनको लेकर इस वक्त ये बड़ी खबर है कि Kannauj में उनकी पीट पीट कर हत्या कर दी गई है। एक बार फिर से बता दें, ये बड़ी खबर यूपी के Kannauj से। हालांकि परिवार वालों का रो रो कर बुरा हाल है, लेकिन पूरे मामले की जिस तरीके से जांच की जा रही है उसका अपडेट आपको दें। उससे पहले बता दें कि Kannauj में BJP नेता की पीट पीट कर यह हत्या कर दी गई है, जो BJP के अरुण शाक्य है, पूर्व प्रधान ये रह चुके हैं BJP के, उनकी हत्या को लेकर ये बड़ी खबर। अरुण शाक्य के जानकार और प्रत्यक्षदर्शी विजय गोयल की तरफ से पूरे मामले पर क्या कहा गया है, सुनिए।
चुनाव जीते हुए हैं ना प्रधान जी, तो वो आईटीआई जांच पड़ी, तो उसमें उनको चार्ज दोबारा फिर मिल गया। अच्छा। उनको वही रंजिश चल रही और इसीलिए उन्होंने हमला किया।
चुनावी रंजिश थी।
हाँ, लगभग होंगे 25-30।
कितने लोग थे? आप लोग कितने लोग थे?
हम दो लोग थे केवल, हम और हुआ क्या, उन्होंने मारना शुरू कर दिया।
उसके बाद फिर क्या हुआ?
हाँ, हम साथ में थे केवल, हम दो लोग थे केवल, हम और प्रधान जो खत्म हो गए।
तुम कितने लोग साथ में थे? कौन कौन?
और फोन लाइन पर संवाददाता प्रीति श्रीवास्तव और अपडेट के साथ जुड़ चुके हैं। शुरुआती जांच के बाद क्या कहा जा रहा है प्रीति?
बिल्कुल, मैं आपको बता दूं कि ये कल रात की घटना है और जिसमें पूर्व प्रधान की हत्या पीट पीट कर हत्या कर दी गई है। वहां की जो विधायक है अर्चना पांडे, उन्होंने सपा पर आरोप लगाया है। हालांकि पुलिस अभी जांच कर रही है, अभी किसी की भी गिरफ्तारी नहीं हुई है और पुलिस का ये कहना है कि ये जो हत्या जो हुई है ये मारपीट हुई है और पुरानी रंजिश बताई जा रही है कि इन दोनों परिवारों में पुरानी रंजिश जो है वो सामने आई है, जिसके कारण ये कल ये घटना हुई है। हालांकि अभी पुलिस मौके पर पहुंची है और जांच कर रही है, लेकिन अभी किसी भी तरीके के जो नतीजे की बात करूं तो नतीजे पे भी पुलिस नहीं पहुंच पाई है। लेकिन भाजपा जो विधायक हैं अर्चना पांडे, उन्होंने ये जरूर आरोप लगाए हैं कि सपा की जो कुछ नेता थे उन्होंने ये हत्या करवाई है, लेकिन अब जांच के बाद ही पता चलेगा कि इसमें है, पूरा मामला क्या है। जी।